आपने कभी सोचा है, जब भी हम पूजा के लिए हवन करते हैं, तब स्वाहा शब्द का उच्चारण बार-बार क्यों करते हैं? बहुत से लोग यह नहीं जानते हैं कि स्वाहा आसल मैं हमारे हिंदु धर्म की एक देवी का नाम है. स्वाहा देवी प्रजापती दक्ष की पुत्री हैं और उनका विवाह अगनी देव से हुआ था. स्वाहा देवी को यह वरदान है कि हवन में चड़ाया गया आहुती देवताओं को तब तक नहीं पहुँचेगा. जब तक आहुती डालते समय, स्वाहा देवी का नाम नहीं लिया जाएगा. अगनिदेव केवल अपनी पत्नी स्वाहा के माध्यम से ही हवन ग्रहन करते हैं इसी कारण से हवन में उचरित होने वाले मंत्र के आखिर में स्वाहा शब्द का बार-बार उलेख होता है क्या आप स्वाहा देवी के बारे में जानते थे? कमेंट में जरूर बताएं